प्रिक्ट की कहानी वही कि वही है राल पिंटी टेस्ट के पहले दिन पाकिस्तान की तीन विक्टे 16 रंस पर गिर गई है अब आजम बगएर कोई रन बनाए आउट हो गए है पाकिस्तान और बंगलेश के दर्म्यान मेरे घंटे का किंग, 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 मेरे घं यो तुम्हारा बाबराजम घंटे का किंग आउट हो गया दूसरी बॉल के उपर अबे दूसरी बॉल के उपर ये जाहिल इंसान भाई अंडे का अमलेट बना लो या फिर उभाल के खालो बात एक ही है अंडा अंडा ही रहता है बाबराजम जीरो पे आउट हो गया भाई गेंटा गेंटा ही है भाई जब भी आता है जीरो पे बच जाता है बाबराजम बड़े हरसे बाद देदार हुआ बाबराजम का वाइट हिट के अंडर चम चमाते वे बाबराजम आ रहे थे जितनी जल्दी वो आय उसकी डबल जल्दी वो वापस अले गया दो बॉलो पे बड़े बनाया यह बाबसी दा केंगे एक के लिदा के मले दा किंगे मैं अब भी गलोरीफाइ करें बाबराजम को आपको एड़ा करें जो गली मलेगा चुवा उड़ता है उसको आप इंग बना देते है यह बैटिंगा रहे है शरम करें पूरा पाकी साम वेड गारा था बाबराजम को इस दुनिया में आया क्यों है इसके फैंस के मूँ के ओपर थूखता हूं मैं बाबसी दा किंग लिंड यार यह इतना कोई सेलफिश इंसान है इतना कोई घटिया इंसान है इसको कप्तानी चाहिए टेस्क यह असल बात है यह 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 कहते है मुझे टेस्ट में कप्तान बनाओ के तो ही मैं अपने जो रंस निकालूंगा वरना मुझे रंस निकालने नहीं है यह इतना सेलफिश इंसान है इसके यह उसको भी पीछे छोड़ देगा अपू पाकिस्तानी लोगों का पू गंटे का और गंटा वाई जान फिल आउट हो गया इस गंटे को किंग तो कहते हो ना वह यह लंडे का किंग यह गंटे का किंग यह बापर आजब गंटा ओफिशली इंटरनेशनल गंटे पाकिस्तान और बंगला देश के दर्मयान रावल पिंडी का टेस्ट का पहला रोज इखताताम को पहुंचा पाकिस्तान ने 158 रन और चार विक्तों के नुक्षान पर आज खेल का समात हुआ बारिश की वज़ा से मैच का स्टार्ट सही तरह से ना हो सका और दो बच के 30 आते हैं अब्दुल्ला शफीक आते हैं स्लिप पे कैच पकड़के चलते बनते हैं शानमसूद आते हैं उन्हें कोई पता नहीं है कि मेरी शौड किदर है मेरा बैड किदर है एक इन स्विंगर आया बॉल और उस पे वह रोते हुए आउट हो गया पर बाद में इंपायर को आप सब को पता है कि वह उनकी जो खास्कित बन चुकी है चाहे वो लोवर की फटा विक्टे हो चाहे वो दुबई या यूए की ग्राउंड हो चाहे रावल पिंडी की फटा विक्ट हो उसके ओपर भी जो बोल्ड हो गए गोल्डन टक पे उनका आउट हो गए अब उसके साही मयूब और उनके जो वाइस केप्टन है साहू सेकील पुरफ चोटा डौन या उनने बिड़ा भी कहा जाता है उन्होंने टीम की बारी को संभाला और नगया पार लगाने की कोशिश की लेकिन फिर चोटा डौन भी आउट हुए और फिर रिजु भाई आ गए लेकिन क ऐसा हुआ कि रिजु भाई आते ही उन्होंने भी इंटेंट अपनाया और टीम का स्कोर लेके चलने की कोशिश की लेकिन मुश्किलात में घीरी टीम पाकिस्तान और भंगला देश ने उन पर प्रेशर डालिया हुए अब हम देखते हैं कि इसका नतीज़ा क्या निकलता है और एंट पर हमारे पास क्या रजल निकलते हैं सब्सक्राइब सितारा सपना पूरा कर देता हुँ लोग्वरा ने सब्सक्राइब करें निकलता ने मूरी पाकिसान कि एक ठीम और फ्रिक्रिक्टिसम् के क्रें सैवाबर आजम को अपन रिटीक्रा स्थरा करता सब्सक्राइब करकेृग्ल ह80 n कि मांते हैं होगे मतलब कि अपने घर के अंदर भी रंस नहीं कर रहा एक और डख ले लो कि क्या जरूरत पड़ी इतना बाहर का बोल खेलने की जब आपको पते हैं कि आपके दो अर्डी आउट हो चुके हुए ग्रीन विकर्ट हम बनाएंगे बंगलादेश पर टैक करेंगे अपना क्या अपनी परफॉर्मस तो देखो कि तुम्हों से खुद बल्ले बाजी नहीं होती तो तुम्हों ऐसी ग्रीन विकर्ट क्यों बना रहे हो यह बाबर आजम को इतना बड़ा प्लेयर मानते हैं ऐसे बोल क्यों पर आउट होगा कोई अच्छा बोल नहीं सा बाबर आजम जिस ब बाबर आजम को सही जो सकते हैं बोलते हैं कि आप सिर्फ फ्लैट विकर्स पर डाला है उस पर क्या कहेंगे और आपके बाबर साब पिंडी विकर्ट देवी यह जीरो ते आउट हो जीरो बात ही है कि ट्रैक्टर विकर्ट होती ना तो किंग कर लेगा कर रहा है 12-14 पर एक बाबर साब 16-13 यानि कि 7 और 9 और में आपकी तबाई और बरबादी होगी वोबजी ता किंग ने कर ली है लाट पर बाल यार कोई शरम होती है कोई हया होती है पर क्या होती है तो 16 पर तीन 16 रॉंस पर बंगलादेश के खिलाब होम गराउंट पर तीन आउट और धूप न फ़िघ कहां पते हैं तो 12 올ा कोई यानि कोई हैं जाबाऊ ने किहटी कर टनुरेट ही है कोई भाबरादिषे ता कुली ओधा तो हंदुस्तान वालों के यवशप्व नाम डाले थे यहां अ क्या किंग है कोई गलि पस्ति यहां तो isしまन आ दो इसको नाम नी byगाडा म आप चाहते हैं बाबर आजम से परफॉर्मसिस लेना, इसे आर फॉर्मेंट की कप्तानी से टाएं, इसको बताएं, that you are not a king, you are just a batsman